हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है वो काफ़ी amazing होने वाली है, इसको एंड तक यूज़ कीजिएगा, ओके, और एंड तक देखिएगा इस वीडियो को और स्किप ज़रा सा भी नहीं करना। स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर देंगे, तो एंड तक देखना है। ओके दोस्तों, और वीडियो पसंद आती तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, comment कीजिएगा। ओके दोस्तों, comment करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। ओके दोस्तों, तभी आपको नोटिफिकेशन मिला करेगी हमारे अपकमिंग वीडियोस की। चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों आप विंडोज़ यूज़ करते हैं। ओके दोस्तों, बहुत सारे लोग आज भी विंडोज़ यूज़ करते हैं, हालांकि कुछ लोग लाइनक्स पे शिफ्ट हो चुके हैं, कुछ लोग मैक पे शिफ्ट हो चुके हैं। ओके दोस्तों, तो कुछ, कुछ लोग कहीं और तो कुछ लोग कहीं और। ओके दोस्तों, लेकिन विंडोज़ का अभी भी बहुत ज़्यादा क्रेज़ है। दोस्तों विंडोज़ का इतना क्रेज़ होने के बावजूद आपको बहुत सारी चीज़ें हैं जो विंडोज़ से रिलेटेड पता नहीं है। दोस्तों अभी आप तकरीबन 20 से 25 साल के होंगे तो आपको पता होगा आपने जो बचपन में कोई भी अगर OS यूज़ किया होगा, ओके दोस्तों, विंडोज़ से रिलेटेड, ओके दोस्तों, तो क्या यूज़ किया होगा, 98, XP, ओके दोस्तों, या फिर विंडो 7, विंडो 8, इस तरीके से। ओके दोस्तों, मैं अगर बताऊं आपको एक ऐसा OS भी है, यानी कि operating system, जो आपने शायद ही यूज़ किया होगा, जो आप अपने मोबाइल पे भी चला सकते हैं, लेकिन मोबाइल पे चलाने के लिए आपको एक लिंक की ज़रूरत होगी और चाहें तो आप उसे अपने डेस्कटॉप पे भी रन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है, सिर्फ आपको जाना है गूगल पर, ओके दोस्तों, और सर्च कर देना है विंडो 93, जैसा कि ये सर्च में भी ऑलरेडी आ चुका है विंडो 93। इसके बारे में शायद ही आपने नहीं सुना होगा, ये भी operating system ही है। ओके दोस्तों, तो इसे भी आप यूज़ कर सकते हैं, जैसा कि देख सकते हैं। इसके बारे में इनकेस अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो आप इसे डिटेल में पढ़ सकते हैं। ओके दोस्तों, ये काफ़ी पुराना OS है। इस पर आप जैसे ही जाएंगे तो ये आपको थोड़ा टाइम लेगा और ये बिल्कुल UI आपको दिखाएगा, बिल्कुल 93 जैसा। देख सकते हैं पिक्सल थोड़े से इधर उधर हो रहे हैं और बाकी ये पूरा एक तरीके से, एक तरीके से क्या ये है, ये विंडो 93। आप इसका मज़ा ले सकते हैं यहाँ पे अपने फ़ोन से भी, और इनकेस अगर आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप से लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। जो चीज़ आपको चलानी है वो चीज़ आप यहाँ पे चला सकते हैं, देख सकते हैं। अभी मैं मोबाइल से वीडियो बना रहा हूँ तो मोबाइल से ही आपको दिखा देता हूँ। ओके दोस्तों, जैसे कि डॉक्यूमेंट्स के अंदर फाइल्स बनी हुई हैं, प्रोग्राम्स बने हुए हैं, फुल स्क्रीन वगैरह जो भी चीज़ आपको करनी है। इन केस अगर आपको शट डाउन करना है तो ये शट डाउन भी हो जाएगा, रीबूट करना है तो रीबूट भी हो जाएगा। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे इस तरीके से जो भी आप करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। ये पूरा इंटरफेस बिल्कुल 98 की तरह है, 98 हो गया, XP हो गया। ओके दोस्तों, वैसा ही है, लेकिन इसमें थोड़ा ये ओल्ड वर्जन है तो आपको ओल्ड वर्जन की तरह देखने को मिलेगा। आपको टर्मिनल खोलना, टर्मिनल खोल सकते हैं। यहाँ पे कुछ डॉस बॉक्स, डॉस बॉक्स पहले लोग यूज़ करते थे, आज भी, आज तो लोग इतना यूज़ नहीं करते। ओके दोस्तों, तो अगर आपको यूज़ करना है तो यूज़ कर सकते हैं डॉस बॉक्स। ओके दोस्तों, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे जो आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जो पहले बनती थी। ओके दोस्तों, जो काफ़ी बहुत छोटी एप्लीकेशंस हैं आज की तुलना में अगर देखी जाए तो, इनको अगर आप यूज़ करना चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि कैलकुलेटर इनकेस यूज़ करना है तो इस पर क्लिक कर सकते हैं आप और ये कैलकुलेटर यहाँ पे ईजिली खुल जाएगा। बहुत सही तरीका है इसे यूज़ करने का, आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने यूज़ करके देखा, बिल्कुल सेम तरीका वैसा ही है और कोई दिक्कत नहीं होता। यहाँ पे जाके अगर साइन कॉस टेन जो भी आपको यूज़ करना है आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इन ये सिर्फ इसलिए नहीं है कि आप इसे यूज़ ही करें दोस्तों, ये सिर्फ इसीलिए कि ये बस आपको थोड़ा सा एंटरटेन कर सके, अगर आपके लिए कुछ नया हो सके। ओके दोस्तों, देखिए कैलकुलेटर भी बिल्कुल सही चल रहा है। तो सारी चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं। रिकॉर्डर यूज़ करना है रिकॉर्डर यूज़ कर सकते हैं। सारी एप्लीकेशन जो भी हैं, वाईफाई से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन। और आपको यहाँ पे इस तरीके से सिस्टम सी जैसे कि अपन यूज़ करते थे यूज़र देख सकते हैं आप। यहाँ फाइल्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगी, एल बी एस प्रोग्राम, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। फाइल्स में जाते हैं, इमेजेस में जाते हैं, ये सारी चीज़ें आपको देखने को ईजिली मिल जाती हैं। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा, ये काफ़ी अच्छी बहुत लगी मुझे ये वेबसाइट, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इनकेस यूज़ करना चाहते हैं तो देखिए काफ़ी सही है ये। इनकेस अगर आपको ज़रूरत पड़ती है पुराने operating system की तो ये आपके लिए बहुत ही मज़ेदार रहेगा। ओके दोस्तों, तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना है आपने, और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है, और बेल आइकन को भी दबा देना दोस्तों। उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर से ज़रूर पसंद आई होगी। नई वीडियो है, अच्छी वीडियो है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।